Welcome to Sarathi Tech. Last class में हमने जाना था इरेजर टूल के बारे में कि ये क्या है और ये कैसे काम करता है, और आज की क्लास में हम जानेंगे Zoom Tool के बारे में। वैसे तो जूम करने के लिए मैंने आपको पहले भी काफ़ी बार बताया है, लेकिन आज जो है मैं Zoom Tool के बारे में बताता हूँ कि Zoom Tool क्या होता है। देखिए, Zoom Tool हम इसे बोलते हैं, ये Zoom Tool है। इसका शॉर्टकट की है जेड। जैसे ही मैं जेड प्रेस करता हूँ, देखिए Zoom Tool जो है सिलेक्ट हो चुका है। अगर बात करें इसका काम क्या है, तो ये स्टेज को जूम करने का काम करता है। जैसे ये देखिए। चलिए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि Zoom Tool को कैसे यूज़ करते हैं। देखिए, Zoom Tool को हम टूल बार पैनल से भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने Zoom Tool सिलेक्ट कर रखा है और ये Zoom Tool पैनल के अंदर देखिए प्लस और माइनस, इनलार्ज एंड रिड्यूस। तो देखिए, अगर मैं अभी ये सिलेक्ट करता हूँ और मैं टूल बार से प्लस करूँगा, ये देखिए, तो ये जहाँ भी अगर मुझे यहाँ करना है तो मैं यहाँ, जहाँ भी मैं इसको क्लिक करता जाऊँगा ये जूम होता जाएगा। और अगर मैं ये सिलेक्ट करता हूँ तो मैं माइनस करूँगा, मतलब मैं क्लिक करूँगा और ये माइनस होता जाएगा। देखिए, दूसरा तरीका है ड्रैग विद Zoom Tool. ये देखिए, ये क्या दूसरा तरीका क्या है कि मैं इससे ड्रैग करके भी जूम कर सकता हूँ। मैं जिस एरिया को जूम करना चाहूँ, सपोज़ अगर मैं इस एरिया को, सपोज़ इस एरिया को मैं जूम करना चाहूँ तो मैं इसको इतना ड्रैग करूँगा और ये इतना जूम हो जाएगा। ये देखिए, देखा आपने? मैं फिर से दिखाता हूँ आपको। अगर मैं इस एरिया को जूम करना चाहूँ तो देखिए, मैं इस वाले एरिया को इतना जूम करना चाहूँ तो ये इतना जूम हो जाएगा। ये हम ड्रैग करके इसको जूम कर सकते हैं। और अगर मैं होल्ड डाउन की प्रेस करता हूँ तो जूम इन जूम आउट कर सकता हूँ। देखिए कैसे, अभी मैंने सिलेक्ट कर रखा है इनलार्ज। मैं अगर इसको क्लिक करूँगा या ड्रैग करूँगा, या मैं ड्रैग करता हूँ, दोनों में से कुछ भी करता हूँ तो ये जूम होगा। लेकिन अगर मैं ऑल्ट प्रेस करता हूँ, राइट, तो देखिए ये क्या होगा, जूम आउट होगा। देख रहे हैं, ये रिड्यूस हो रहा है ये ऑल्ट की प्रेस करने पे, राइट। और अगर मैंने ये सिलेक्ट कर रखा है, ठीक है, रिड्यूस, और अगर मैं अब इसको क्लिक कर रहा हूँ, देखिए ये जूम आउट हो रहा है। लेकिन अगर मैं ऑल्ट की प्रेस करता हूँ तो ये अब जूम होगा, ये बिल्कुल उसकी अपोजिट होगा। चलिए अब जानते हैं double click on the zoom tool. मैं इसको करता हूँ राइट, जैसे ये है मेरा स्टेज, ओके। तो मैं क्या करता हूँ, अगर मैं इसको डबल क्लिक करता हूँ, देखिए, तो ये रीसेट हो जाएगा। स्टेज साइज हंड्रेड परसेंट, ये देखिए हंड्रेड परसेंट पे ये सेट हो चुका है।
चलिए अब आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि हम स्टेज को जूम कैसे कर सकते हैं। देखिए सेम चीज़ है, जैसे कि हमने यहाँ Zoom Tool की हेल्प से जूम इन जूम आउट किया, वैसे ही हम यहाँ भी जूम इन जूम आउट करेंगे, ठीक है। लेकिन ये Zoom Tool यानी कि ये टूल नहीं होगा, इसके और भी तरीके हैं, और वो है हम मैग्नीफाई या मैग्नीफिकेशन परसेंटेज, देखिए यहाँ भी कर सकते हैं। अगर मैं यहाँ पे जितना भी जूम इन जूम आउट करना है मैं टेन करूँगा तो देखिए, और अगर मैं यहाँ पे हंड्रेड करूँगा तो ये देखिए, और अगर मैं इसको टू हंड्रेड करूँगा या फोर हंड्रेड समथिंग लाइक, तो देखिए ये कितना जूम हो जाएगा। देखिए और दूसरा एक तरीका और है जो है व्यू पे जाके। देखिए हम व्यू में जाएंगे, यहाँ पे जूम इन जूम आउट का एक ऑप्शन होगा। अगर हम जूम इन करेंगे तो ये जूम इन होगा, और अगर हम जूम आउट करेंगे तो ये जूम आउट होगा। इसका शॉर्टकट की मैं बता चुका हूँ पहले भी, कंट्रोल माइनस और कंट्रोल प्लस। कंट्रोल प्लस से जूम इन, राइट, और कंट्रोल माइनस से जूम आउट। सपोज़ मैं ये सिलेक्ट करता हूँ और मैं जूम करूँगा तो सिर्फ ये इस एरिया को जूम करेगा और ये जूम आउट, कंट्रोल माइनस। देखिए चौथा है मैग्नीफिकेशन। हम व्यू में जाएंगे और यहाँ पे मैग्नीफिकेशन होगा, आप देख सकते हैं। यहाँ से हम 25, 50 कोई भी सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर मुझे 50 करना है तो मैं 50 करूँगा, मेरा जो स्टेज है 50% हो जाएगा। और अगर मुझे मैग्नीफिकेशन में जाके हंड्रेड एट हंड्रेड परसेंट करना पड़े तो मैं एट हंड्रेड परसेंट कर सकता हूँ। और इसका शॉर्टकट की जो है ये कंट्रोल एट है, राइट। ये देखिए एट हंड्रेड परसेंट हो गया है। सेम यही चीज़ हम यहाँ से भी कर सकते हैं, fifty percent, two hundred percent, show all and fit in window. Even हम यहाँ से भी कर सकते हैं, देखिए। चलिए अब आगे चलते हैं और जानते हैं टूल प्रॉपर्टीज़ के बारे में। देखिए इस टूल की कोई प्रॉपर्टीज़ नहीं है, राइट, और इसका कोई ऑब्जेक्ट प्रॉपर्टीज़ भी नहीं है। तो दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आए तो आप हमारी चैनल्स को ज़रूर लाइक, शेयर एंड Subscribe करें और बेल आइकन पे प्रेस करना ना भूलें।